तो कैसे हो मेरे भाइयों, मैं हाजिर हूँ और नए video के साथ। और यहाँ पे देखिए हमारे पास है logitech का जो जी फोर ओ टू जो gaming mouse होता है। तो यहाँ पे मैं इसका unboxing करूँगा। तो ये मेरे घर पे आज ही डिलीवर हुआ है। तो इसका unboxing करके मैं आपको दिखाऊंगा इसका लुक वगैरह कैसा दिखता है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि जो Logitech G four O two है अभी भी क्या वर्थ है लेने के लिए, मतलब टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में क्या हम इसे ले सकते हैं। तो अभी मैं इसका गेमिंग टेस्ट वगैरह मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो पहले मैं इसका unboxing कर लेता हूँ। तो ये देखिए पैकेजिंग में कुछ ऐसे इस, इस हिसाब से आता है, ये पीछे का ये ऐसे दिखता है और आगे का देखिए कुछ इस तरह का लुक है इसका। तो चलिए मैं इसका unboxing करता हूँ। तो ये G four O two model है, जिन लोगों को नहीं पता है। तो ये बेसिकली अगर ये मुझे मुझे इसका प्राइस तो अमेज़ोन पे शायद इसका price two thousand three hundred या टू थाउजेंड फोर हंड्रेड के तकरीबन रहता है, लेकिन मुझे ये prime A B G B का जो वेबसाइट है वहाँ पे ऑफ़र में मुझे ये थाउजेंड सेवन हंड्रेड में मिला है। तो उसके ऊपर भी मैं एक video बनाऊंगा कि कैसे मुझे वो थाउजेंड सेवन हंड्रेड में मिला था। तो बेसिकली वहाँ पे टू थाउजेंड का था, लेकिन थ्री थाउजेंड ऑफ हो गया था मेरा, sorry three hundred rupees off हो गया था कूपन अप्लाई करने के बाद। तो चलिए यहाँ पे मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ और कुछ गेमिंग टेस्ट भी वगैरह करेंगे हम लोग, और थोड़ा माउस का लुक वगैरह, ये लोगो का, और इसका एक logitech का जो ऐप आता है, सॉरी जो विंडोज़ का एप्लीकेशन आता है, जो ई एक्स ई एप्लीकेशन आता है, उसमें जाके आप इसका जो लोगो है इसको सेट भी कर सकते हैं। और ये सिक्स प्रोग्रामेबल बटन के साथ आता है, तो आपको जो भी फीचर डालना है, जो भी आपको बटन्स में क्या क्या फीचर चाहिए, मतलब अगर आप गेमिंग करते हैं तो उसमें कौन से बटन से क्या काम करना चाहिए, आप इजीली इसे सेट कर सकते हैं, जो हाइपर एक्स का इनका जो एप्लीकेशन है। तो चलिए यहाँ पे पहले मैं इसका मतलब जो unboxing वो कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह का ये माउस आता है। तो यहाँ पे देखिए हमारा बॉक्स जो एम्प्टी हो चुका है, हम इसको साइड में रखते हैं। और यहाँ पे देखिए logitech का जो यहाँ पे लोगो है, ब्रांडिंग लोगो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप इसे निकाल के कहीं पे भी लगा सकते हैं। उसके बाद देखिए हमारा जो यहाँ पे logitech का ये सब पेपर वर्क वगैरह देखने के लिए मिल जाएगा आपको, इंस्टॉलेशन गाइड। और यहाँ पे देखिए logitech का यहाँ पे देख पा रहे हैं प्ले your वे यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। और भी यहाँ पे प्रोडक्ट्स आते हैं logitech के, आप यहाँ पे परचेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे सब पेपर वर्क है, तो हम इसे साइड में रखते हैं और माउस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए माउस कुछ इस तरह का आता है, तो यहाँ पे देख पा रहे हैं, तो बहुत ही अच्छा डिज़ाइन लग रहा है मुझे। तो ये जो मटेरियल दिख रहा है ना आप, यहाँ पे प्लास्टिक मटेरियल है, लेकिन उतना भी हार्ड प्लास्टिक नहीं है, बहुत स्मूथ है ये। तो यहाँ पे मैंने यूट्यूब पे बहुत लोगों के रिव्यूज़ देखे हैं, वहाँ पे वो लोग बोलते हैं कि जो ये माउस है ये डबल क्लिक करता है कुछ दिन यूज़ करने के बाद। तो मुझे ये बाद में पता चला, मैं पहले ही परचेज़ कर चुका हूँ। तो यहाँ पे देखिए साइड में इसका बटन्स यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग। तो ये साइड में कुछ इस तरह का इसका बटन आता है, आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा, ये डी पी आई बटन है। और यहाँ पे देखिए जैसे डी पी आई आप इंक्रीज़ वगैरह करेंगे तो आपका यहाँ पे जो ये लाइट रहेगा, इंडिकेशन लाइट, वो आपका चेंज होते रहेगा। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह का है। और यहाँ पे देखिए मैं इसका क्लिक साउंड भी आपको सुना देता हूँ यहाँ पे।
तो कुछ इस तरह का ये साउंड होता है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मतलब बहुत ही अच्छा फील हो रहा है इसको प्रेस करने के बाद। तो यहाँ पे देखिए साइड का डिज़ाइन ये ऐसा है। और यहाँ पे देखिए पी, पीछे से जो आपका यहाँ पे सेंसर मिलेगा, हीरो का सेंसर मिलता है आपको यहाँ पे देखने के लिए, ये सेंसर है यहाँ का। और ये logitech का यहाँ पे देखिए जो ब्रांडिंग मिल जाएगा आपको यहाँ पे G four O two model name यहाँ पे देख जाएगा। और यहाँ पे देखिए ये जो केबल है ये ब्रेडेड केबल तो नहीं है, लेकिन काफ़ी हैंडी केबल है, मतलब बहुत ही सॉफ्ट है। नॉर्मल जैसे केबल आपके जो अगर आप टू फिफ्टी का या फाइव हंड्रेड रुपीज़ का भी माउस लेते हैं केबल देखने के लिए मिलेगा, वही आपको केबल यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। लेकिन आपको ऐसा लगेगा नहीं कि ये केबल जल्दी ख़राब होगा, तो आप इसे ईजिली लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा ये माउस है। तो यहाँ पे चलिए मैं यहाँ पे आपको पहले इसे जो मेरा पीसी है उसमें प्लग इन करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसका जो ये लोगो है ये कैसे चलता है, डी पी आई बटन वगैरह कैसे काम करते हैं। तो हम चलते हैं अपने इसको प्लग करने के लिए पीसी की तरफ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे दिखता है। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों मैंने इसका जो अभी मैंने अपने सिस्टम से कनेक्ट किया है, सिस्टम में कनेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे कुछ ऐसा ग्लो करता है। तो यहाँ पे मैंने लाइट बंद किया है, फ्लैश लाइट अपना ऑन है, तो मैं यहाँ पे फ्लैश लाइट भी बंद करके मैं आपको दिखा सकता हूँ यहाँ पे। तो ये जो ब्लिंक आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये ब्रीथिंग मोड होता है और भी बहुत सारे मोड्स आते हैं, मैं आपको यहाँ पे ऐप में दिखाऊंगा। तो अभी फ़िलहाल कुछ इस तरह का ये दिखता है हमारा जो logitech का जी फोर ओ टू है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। तो मैं इसका फ्लैश लाइट बंद करके भी आपको इसका एक डेमो दिखा देता हूँ कैसे ये दिखता है रात में। तो यहाँ पे देखिए मैं अपना फ्लैश लाइट बंद कर चुका हूँ, पता नहीं आपको ये क्लियर से दिख रहा होगा कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो लाइट है वो यहाँ पे ब्लिंक हो रहा है। तो यहाँ पे ये ब्रीथिंग मोड अनेबल है, तो मतलब ये आपका मतलब बार बार ऑफ होगा ऑन होगा ऑफ होगा ऑन होगा, बहुत ही मतलब स्मूथ तरीके से होगा। तो यहाँ पे मेरे जो यहाँ पे फ़ोन का कैमरा उतना केपेबल नहीं है शायद ये पकड़ने के लिए, मतलब कैप्चर करने के लिए, लेकिन इन आप जब रियल लाइफ में इसको देखेंगे तो बहुत ही अच्छा दिखेगा। कुछ इस तरह का ये ब्रीथिंग मोड आता है जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो इसका सेटिंग्स वगैरह आप चेंज कर सकते हैं, इसको फास्ट स्पीड और कलर भी चेंज कर सकते हैं ऐप में जाके, मतलब जो इनका एप्लीकेशन है। तो अब चलिए मैं यहाँ पे एप्लीकेशन में जाके आपको दिखा देता हूँ। और यहाँ पे देखिए एक चीज़ मैं आपको और बताना भूल गया, साइड में भी आपको एक लाइट दिखता है यहाँ पे। तो ये बेसिकली क्या होता है कि अगर मान लीजिए आप अपना डी पी आई यहाँ पे कम ज़्यादा कर रहे हैं तो उसके लिए है ये। तो यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे अगर मैं इसको इंक्रीज़ करूँगा, देखिए यहाँ पे कम करूँगा तो ये लाइट थोड़ा डिम डिम हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए जैसे ही इंक्रीज़ करूँगा तो लाइट ज़्यादा हो जाएगा। तो ये आपको इंडिकेशन के लिए है कि आपका जो डी पी आई है वो कम ज़्यादा हो रहा है। तो इसे आप अपना डी पी आई सेट कर सकते हैं। तो डी पी आई क्या नहीं होता है, अगर आपको नहीं पता है कि क्या डी पी आई होता है या नहीं होता है तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा अभी, मतलब अभी आगे चल के दिखाऊंगा कि डी पी आई कैसे इसमें सेट करते हैं और क्या होता है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह का ये logitech mouse आपका दिखता है शाम के टाइम पे, मतलब रात के टाइम पे। तो अब चलिए हम एप्लीकेशन की तरफ चलते हैं। जो इनका logitech का जी हब है वो उस एप्लीकेशन को कैसे डाउनलोड करना है और कैसे ये सब पूरा प्रोसेस यहाँ पे हैंडल करना है वो मैं आपको दिखाऊंगा स्क्रीन पे चल के।
तो यहाँ पे देखिए हम आ गए अपने स्क्रीन पे। स्क्रीन पे आने के बाद आपको क्या करना है, आपका जो ब्राउज़र यूज़ करते हैं उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे क्या टाइप करना है। यहाँ पे बस आपको सिंपली टाइप करना है logitech. अब जैसे यहाँ पे logitech टाइप करेंगे तो जो आपको फर्स्ट यहाँ पे साइट देखने के लिए मिलेगा logitech डॉट कॉम, आपको इसे ओपन करना है। अब यहाँ पे ओपन करेंगे तो आपको देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ पे पहले हम जी फोर ओ टू का सॉफ्टवेयर डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए आपको प्रोडक्ट्स और यहाँ पे देखिए सोल्यूशंस, बिजनेस और यहाँ पे देखिए सपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा। आपको सपोर्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सपोर्ट के ऑप्शन में आपको देखिए यहाँ पे डाउनलोड्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है डाउनलोड्स के ऑप्शन पे। अब जैसे यहाँ पे डाउनलोड्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे वेरियस ऑप्शंस दिखेंगे, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे देखिए फाइंड your product का आपको एक ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे माउस एंड पॉइंटर्स के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग M I C N pointers. अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको वेरियस यहाँ पे माउस दिखाएगा। तो आपको आपका जो भी मॉडल है, मतलब ये सिर्फ जी फोर ओ टू के लिए नहीं है, जितने भी logitech के आपको मॉडल्स दिखेंगे माइस के, मतलब माउस के, आप यहाँ पे इजीली आके देख सकते हैं माउस का माउस। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो सॉफ्टवेयर है माउस का वो डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारे केस में देखिए जी फोर ओ टू है, तो चलिए यहाँ पे मैं जी फोर ओ टू अपना माउस यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। अगर मान लीजिए आपको नहीं मिल रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, सी मोर के ऊपर क्लिक कर सकते हैं, और नहीं तो ऊपर जाके यहाँ पे देखिए मैं आपको क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देखिए सर्च बार में आप जैसे यहाँ पे टाइप करेंगे जी फोर ओ टू, आपको देखिए यहाँ पे Hyperion Fury ultra fast F P S gaming mouse आपको यहाँ पे दिखेगा। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको देखिए यहाँ पे इसका जो पूरा फीचर्स है आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको यहाँ पे देखिए अगर मैनुअल चाहिए तो वो डाउनलोड कर सकते हैं, सेटअप गाइड डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड्स पे क्लिक करना है आपको। डाउनलोड्स पे क्लिक करने के बाद इसका एप्लीकेशन डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे देखिए logitech जी हब, तो आपको इसको लेटेस्ट लेटेस्ट जो वर्जन है आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। आपको यहाँ पे डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड now के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। अब डाउनलोड जैसे ही हो जाएगा आप इसे इंस्टॉल कर लें। तो चलिए यहाँ पे मैं इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। मेरे पास पहले से ये डाउनलोड पड़ा हुआ है। तो ये आपको मिनिमम फोर्टी एम बी का ये सेटअप है। ओपन करेंगे तो आपको और वन फिफ्टी एम बी शायद कुछ लगेगा। तो टोटल आपका टू हंड्रेड एम बी के करीब है ये logitech का जी हब सॉफ्टवेयर। तो चलिए मैं इसे ओपन करके दिखा देता हूँ इसका इंटरफेस कैसा है। जो माउस है यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे ओपन कर चुके हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे ये मेरे डेस्कटॉप पे है, मैं इसे फुल स्क्रीन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए जी फोर ओ टू आपका जो माउस जो रहेगा वो डिफ़ॉल्ट यहाँ पे मतलब दिखाने लगेगा, जितने भी माउस रहेंगे आपके। तो मेरे केस में जी फोर ओ टू है तो यहाँ पे दिखा रहा है। अब जैसे उस माउस के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए डी पी I है। तो डी पी I basically क्या होता है, अगर मान लीजिए देखिए यहाँ पे मेरा माउस जो है वो स्क्रॉल कर रहा हूँ। अभी जो मेरे माउस का जो मूवमेंट है मैं हल्के हाथ से इसे मूव कर रहा हूँ तो ऐसे मूवमेंट हो रहा है। अगर मान लीजिए मैं इसको फोर हंड्रेड पे कर देता हूँ, यहाँ पे देखिए फोर हंड्रेड पे क्लिक करने के बाद ये देखिए मैं ये माउस कितना मतलब अपना जो हाथ है मैं पूरा मूवमेंट कर रहा हूँ अपने हैंड का, लेकिन बहुत स्लो मूवमेंट हो रहा है। तो ये डी पी आई का मतलब होता है। तो ये बेसिकली गेमिंग में क्या होगा कि जब भी आपको मतलब ऐसा लगेगा कि आपका स्क्रीन थोड़ा धीरे मतलब मूवमेंट कम हो रहा है, तो आप यहाँ पे डी पी आई से आराम से इजीली यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। डी पी आई का मतलब यही होता है। अब देखिए यहाँ पे बहुत स्लो मूवमेंट हो रहा है, मैं अपना हैंड यहाँ पे फ्रीली हिला रहा हूँ फिर भी, लेकिन कुछ नहीं हो रहा है। अगर मान लीजिए मैं इसी को चौबीस पे या सोलह पे कर लूँ तो यहाँ पे देखिए मूवमेंट और अच्छा हो गया, उतने ही मेरा जो हैंड मूवमेंट है उसमें ही। अगर देखिए यहाँ पे बत्तीस पे कर दूँ तो सेम हैंड मूवमेंट में मेरा जो माउस कर्सर है वो बहुत ज़्यादा घूम रहा है। अगर मान लीजिए यहाँ पे चार हज़ार कर दूँ तो ये और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। तो ऐसे आपको डी पी आई वगैरह सेट करना है। तो मेरे केस में यहाँ पे मैं ट्वेंटी फोर हंड्रेड ही रहने देता हूँ, यहाँ पे ये मेरा डिफ़ॉल्ट है, तो इसको डी पी आई बोला जाता है। अब यहाँ पे वेरियस सेटिंग्स है आप यहाँ पे देख पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो फर्स्ट है डी पी आई सेंसिटिविटी भी बोला जाता है इसको। सेकंड आपको देखिए असाइनमेंट, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए बटन्स का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए आपको टोटल यहाँ पे फाइव बटन्स देखने के लिए मिलेगा, मतलब सिक्स बटन्स यहाँ पे है। और सिक्स बटन यहाँ पे देखने के बाद आपको देखिए यहाँ पे आप यहाँ पे देखिए छोटा सा आइकॉन दिखेगा आपको, आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है। आप जैसे स्क्रॉल करेंगे तो साइड के बटन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। तो आप इसके मतलब जो ये बटन्स है अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे देखिए इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस बटन को क्यू का यहाँ पे यूज़ किया, मतलब क्यू जो सिंबल है कीबोर्ड का यूज़ किया हूँ, तो मतलब मेरा कीबोर्ड का भी और इसका दोनों सेम फंक्शन करेगा। और ई देखिए यहाँ पे क्लिक करना है तो ऐसे करना है, तो आपको इस तरीके से सेट करना है। और यहाँ पे देखिए D P I shift पे अगर कोई और बटन चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। तो मेरे केस में सब कुछ सही है। और यहाँ पे देखिए D P I up, D P I down, तो ऐसा नहीं है ये डिफ़ॉल्ट है, आप चाहें तो इसे चेंज भी कर सकते हैं। जो भी बटन आप चेंज करना चाहते हैं ईजिली आपको यहाँ पे चेंज करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर मान लीजिए आपको नहीं पता है कैसे ये सेट करते हैं तो मैं यहाँ पे आगे चल के दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पे क्यू कैसे सेट किया हूँ, मैं आपको बताता हूँ कैसे सेट किया हूँ। तो यहाँ पे देखिए आप जैसे ही माउस कर्सर को यहाँ पे ले जाकर क्लिक करेंगे तो ये ब्लू हो जाएगा। ब्लू होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आप इसे डिसेबल भी कर सकते हैं, और नहीं तो क्या कर सकते हैं, अगर मान लीजिए मुझे क्यू असाइन करना है तो आपको देखिए ऐसे यहाँ पे असाइनमेंट्स ऑप्शन में आपको देखिए कीज़ मिलेगा। कीज़ में जाके आप पहले यहाँ पे अल्फ़ाबेट क्यू यहाँ पे ढूंढ लीजिए कहाँ पे आपका अल्फ़ाबेट क्यू। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आपका क्यू ऑटोमेटिकली यहाँ पे सेट हो जाएगा। तो मेरा पहले से सेट है, इसके लिए काम नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा। तो आपको इस तरीके से अपना कीज़ डिफरेंट डिफरेंट कीज़ के लिए सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे टोटल एट प्रोग्रामेबल बटन्स मिलते हैं आपको, तो इस तरीके से आपको सेट करना है। तो ये सब फीचर है। और एक फीचर है इसमें ब्रीथिंग मोड का, जो मैं यहाँ पे आपको बता रहा था, ये ब्रीथिंग मोड क्या होता है। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है कि रिकॉर्डिंग में जो मैं फ़ोन से रिकॉर्ड किया था वहाँ पे ठीक से नहीं दिख रहा था। यहाँ पे देखिए ब्रीथिंग मोड जैसे यहाँ पे सॉफ्टवेयर में काम कर रहा है ऐसे ही आपके नॉर्मल माउस में भी काम करेगा, कोई डिफरेंस नहीं है, ऐसे ही काम करेगा। अगर मान लीजिए मैं इसको कम करता हूँ तो यहाँ पे देखिए रेट मैं यहाँ पे कम करूँगा तो ये बहुत धीरे से ग्लो होगा और उसके बाद धीरे से बंद हो जाएगा। तो ये आपके माउस में भी ऐसे ही काम करेगा। तो इस तरीके से आप जो अपना यहाँ पे ब्रीथिंग मोड का मतलब जो लाइटिंग इफेक्ट्स है उसे सेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसको इतने पे कर देता हूँ। यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग, अपने हिसाब से इसको सेट कर लें। तो मेरा जो ये सेटिंग्स है यहाँ पे कुछ इस तरह का रहेगा। अगर मान लीजिए ब्रीथिंग मोड नहीं, अगर आपको कोई और अफेक्ट चाहिए, देखिए यहाँ पे फिक्स है, फिक्स मतलब आपका लाइट डिम नहीं होगा, ये कॉन्स्टेंटली जलते रहेगा। तो यहाँ पे क्लिक करके देखेंगे तो देखिए ऐसे जलते रहेगा। तो ये भी कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको कलर चेंज करना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको कलर का भी ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपका ये logitech का जो जी हब सॉफ्टवेयर है उसको यूज़ करना तो बहुत ही सिंपल है इसका, मतलब logitech जी हब का कोई कॉम्प्लिकेटेड यहाँ पे चीज़ देखने के लिए नहीं मिलेगी आपको। और एक चीज़ मैं आप और आपको बता देता हूँ, अगर मान लीजिए इस सॉफ्टवेयर को आप क्लोज़ कर देते हैं, जो भी फंक्शन आप जो भी कीज़ आप यूज़ किए हैं, फंक्शन किए हैं, अगर यहाँ पे देखिए टास्क मैनेजर में आप देखेंगे ये आपका चलते रहेगा। अगर आप यहाँ पे आके इसको एग्जिट कर देते हैं तो जो भी कीज़ वगैरह आप सेट किए रहेंगे, जैसे मैंने कीबोर्ड के लिए क्यू और एक ई बटन सेट किया हूँ, तो वो मेरा काम नहीं करेगा जब भी गेम्स में जाऊँगा। तो आपको ये बात, इस बात का ध्यान रखना है कि आपको बैकग्राउंड में इसे चलने देना है, जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। अगर आप इसे क्लोज़ करते हैं तो आपका काम नहीं करेगा जो जो भी आप मतलब फंक्शन सेट किए हैं अपने की जो कीज़ है माउस का। तो इस तरीके से ये पूरा प्रोसेस है जी फोर ओ टू का काम करता है। तो I hope आप लोगों को video समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है, सवाल है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई दूंगा। तो I hope आप लोगों को video अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो बने रहिए हमारे चैनल पे, और ऐसे वीडियोस के लिए हम मिलते हैं अपनी अगली video में।